Welcome dear friend, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे। तो आ गई हूँ कुछ खास घरेलू और किचन टिप्स लेकर, आशा करती हूँ आपको पसंद आएंगे। सबसे पहली टिप्स है मेरी, इस तरीके का जो हमारे पास बर्तन धोने वाला आप बॉक्स बोल सकते हो, या मेरे पास तो कटोरी, मैं कटोरी में ही हमेशा बर्तन वॉश करने वाला साबुन रखती हूँ। और बर्तन साफ़ करने के बाद हम ये इस तरीके से जूने को धोने के बाद कटोरी में रख देते हैं। तो ऐसा करने से ऐसा रहता है ना कि गीले रहते हैं तो इसमें जम्स वगैरह रह जाते हैं, कितना भी आप धो लो लेकिन थोड़ा बहुत रह ही जाते हैं। तो मैं क्या करती हूँ, अपनी पर्सनल टिप्स शेयर कर रही हूँ कि इसमें एक या दो चार बूंदें डिटॉल की डालकर रख देती हूँ, जिससे ये पूरे दिन आराम से साफ़ सुथरा बना रहता है और मुझे कोई भी टेंशन नहीं रहती है। इसकी अगली टिप्स है चावल को लेकर। देखिए ये हमारे चावल आए हैं घर से, हमारे मायके से, तो इसमें ये पुराने चावल है तो इसमें बहुत ज़्यादा ये आपको दिख रहे होंगे कीड़े काले काले से जो होते हैं, ये ये बहुत ज़्यादा हैं इसमें। पुराने चावल है तो पुराने चावलों में हो ही जाते हैं। तो अब मुझे इन्हें क्लीन करना है, इसमें लगने वाली है बहुत ज़्यादा मेहनत। तो अब मैंने इसके लिए यहाँ पर माचिस की तीलियाँ इसमें डाल के रख दी हैं। और इसके बाद हमें एक काम और करना है, आप चाहें तो इसमें लाल मिर्च भी डाल के रख सकते हैं, लेकिन मैं आज इसमें माचिस की तीली डाल के रखूँगी। और यहाँ पर मैं डालूँगी इसमें एक चीज़ और जिसका नाम है साबुन। जी हाँ, साबुन डाल के रखना है इसमें। मैं नहाने की साबुन भी डालूँगी एक, और एक डालूँगी मैं कपड़े वॉश करने वाली। तो इस तरीके से आप माचिस की तीलियाँ भी डाल कर रख लीजिए और जो साबुन होती है वो भी रख लीजिए। यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ, तो एक नहाने वाली साबुन है और एक कपड़े धोने वाली साबुन है। हमें इसे खोलना नहीं है साबुन को, हमें इस कागज़ के अंदर ही इसमें रख देना है। ध्यान रहे साबुन को खोलना नहीं है। ऐसा करने से जो इसमें कीड़े वगैरह हैं वो सब इसकी खुशबू सूंघ कर बाहर निकल जाएंगे। तो बस इस तरीके से मैं इस चावल की बोरी को अच्छे से बंद नहीं करूँगी, बस ये कि थोड़ा सा लपेट कर ऐसे ही छोड़ दूँगी ताकि ये थोड़ा बहुत खुला रहे। जैसे उन्हें इनकी महक चढ़ेगी साबुन की और माचिस की तीली की, तो वो इस चावलों से बाहर निकल जाएंगे और मेरे चावल फ्रेश हो जाएंगे। इसकी अगली टिप्स है गाजर को लेकर। अक्सर क्या होता है कि हम जब गाजर लेकर आते हैं तो उसमें काफ़ी सारी डस्ट मिट्टी रहती है, तो उसे क्लीन करने का मैं एक तरीका शेयर करने जा रही हूँ आपके साथ। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने ये जूना लिया है प्लास्टिक वाला, और ये बिल्कुल न्यू है, मैंने अभी मंगाया है दुकान पे से और अभी ये आपको यूज करके दिखा रही हूँ। तो ये इस तरीके से जब हमारे यहाँ पे गाजर उखाड़ी जाती थी खेतों में से तो क्या होता था, जो हमारे बुज़ुर्ग होते थे, जो खेत से गाजर निकालते थे तो वो जो ना, जो घास का जूना बनाते थे, जिसमें मिट्टी लगी रहती थी ना गाजर को तो घास का जूना बनाकर वो गाजर की मिट्टी को साफ़ करते थे। तो यहाँ पर मैंने प्लास्टिक का जूना लिया है। तो यहाँ पर अगली टिप्स है अदरक को लेकर। अदरक लाते हैं और ये बहुत ही जल्दी सूखने भी लग जाता है। तो एक तरीका आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, आपको शायद पहले पता भी हो, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं है, जिसे नहीं पता होगा तो उसके काफ़ी काम आ सकता है। तो यहाँ पर हमने अदरक लिया है और हमने एक लिया पोलोथीन सब्जी वाली, और इसमें हमें इसे बंद करके रख देना है, लपेट कर रख देना है अच्छे से इस तरीके से। अदरक को आप लपेट कर रख दीजिए और ये ऐसा करने से ना हरा भरा ताज़ा नरम बना रहेगा, हमारा अदरक सूखेगा नहीं बिल्कुल भी। तो आप इस तरीके से अदरक को काफ़ी समय तक चला सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक टिप्स और आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पर बनाने जाती हूँ गाजर का हलवा। और क्या होता है कि जब हम गाजर वगैरह घिसते हैं तो जब गाजर छोटी रह जाती है, इनके लास्ट में जब गाजर घिसते घिसते लास्ट वाला जो भाग आ जाता है गाजर का, तो जब हम घिसते हैं तो अक्सर क्या हो जाता है, वो हमारे हाथ में लग जाता है। तो उसके लिए मैं आपके साथ एक टिप्स शेयर करूँगी। और यहाँ मैं सबसे बारीक वाले दांते की तरफ से कद्दूकस से घिस रही हूँ इन गाजरों को, ताकि गैस की भी बचत हो। तो यहाँ पर देखिए जब लास्ट में हम गाजरों को घिसते हैं तो हमारी हथेली में ना कभी-कभी छिल जाती है हमारी हथेली, हम ध्यान नहीं रखते तो इस तरीके से रगड़ लगती है हथेली पर, तो हथेली कद्दूकस से छिल जाती है। तो इन बातों को हमें ध्यान रखना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने लिया है ये चाउमीन खाने वाला कांटा और मैं इसमें पीछे से इसे लगा देती हूँ गाजर के पीस में, और मैं इससे देखिए इसे अच्छे से कस लूँगी। तो आप इस तरीके से इसे कस सकते हैं और ये इजीली कस भी जाता है। मैं सबसे बारीक वाले दांते की तरफ से घिस रही हूँ, तो इससे मेरे दो फ़ायदे होंगे, मेरी गैस भी बच जाएगी और मेरा हलवा भी जल्दी से बन जाएगा। तो इस तरीके से हम छोटे-छोटे काम हाउस वाइफ अगर करते हैं थोड़ी सी समझदारी के साथ, तो हमारा समय भी बचता है और हम सेफ भी रहते हैं। तो यहाँ पर बस ये पीछे का भाग जो गाजर का बचा है इसे मैं फेंक दूँगी, यानी कि हटा दूँगी। आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ फ्रेंड, अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में जो घंटी आती है बनी उसे दबाकर आल पर सेट ज़रूर कीजिए, ताकि जब भी मैं कोई हेल्पफुल वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो कैसी लगी आज की टिप्स मुझे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलती हूँ आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। टाटा, बाय बाय।